Jai Hind. कौन कहता है कि JCOs अधिकारी नहीं है? JCOs अधिकारी भी है, Gazetted Officers भी है, उनके अधिकार भी है, लेकिन किसी को पता नहीं, और थोड़े बहुत जो पता भी है तो उनको जो सीनियर अधिकारी है वो उपयोग में और अधिकारों को काम में नहीं लेने देते हैं। आज इस पत्र से जो कि रिकॉर्ड ऑफिस से आया है, इससे पूरा खुलासा हो जाएगा कि JCOs अधिकारी है या नहीं। दरअसल ये मामला तब आया जब पीओआर ने रिकॉर्ड ऑफिस को इस मामले में एक पत्र लिखा कि JCOs कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कैसे कर सकता है, जो भी डेलीगेशन ऑफ पावर है उसकी अथॉरिटी भेजे। तो इसके ऊपर रिकॉर्ड ऑफिस ने ठोक कर पीओआर को जवाब दिया कि JCOs खुद सक्षम है कोर्ट ऑफ इंक्वायरी करने के लिए, और जो डीएसआर पैरा है, जो आर्मी एक्ट, आर्मी रूल, जितने भी नियम कानून कायदे हैं वो पूरे रिकॉर्ड ऑफिस ने पीओआर को समझा दिए। तो आइए इस लेटर को भी समझ लेते हैं और आज के बाद JCOs छाती ठोक के कह सकते हैं कि हम Officers हैं। तो साथियों, सबसे पहले आप देखें यहाँ पे 28 फरवरी 2023 को रिकॉर्ड ऑफिस ने पीओआर को लेटर लिखा है। ये रिकॉर्ड ऑफिस है बीजी और इसने अपने पीओआर को लेटर लिखा है। ये लेटर पीओआर के लेटर के जवाब में लिखा है। पीओआर ने 21 फरवरी 2023 को ये लेटर रिकॉर्ड ऑफिस को लिखा और 28 फरवरी को रिकॉर्ड ऑफिस ने पीओआर को शानदार जवाब दिया है। इसमें पूछा गया था, पीओआर ने बोला था कि जो नायब सूबेदार विनय कुमार है, यहाँ पे आप नाम देख पा रहे हैं, इन्होंने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की तो डेलीगेशन ऑफ पावर की अथॉरिटी भेजे। इसके बाद रिकॉर्ड ऑफिस ने कहा कि under the provision of sub section 12 of section 3 of the army act 1950, सबसे पहले आर्मी एक्ट 1950 में junior commission officers are commissioned, मतलब JCOs है वो सेना में कमीशन होते हैं, ना कि भर्ती होते हैं। JCOs कमीशन कब होते हैं? जब JCOs को प्रेसिडेंट की तरफ से कमीशन का सर्टिफिकेट दिया जाता है। एंड गजेटेड ऑफिसर, और इसके साथ साथ वो गजेटेड ऑफिसर भी है, ये लिखा हुआ है आर्मी एक्ट 1950 में। And accordingly under the provision of section 10 of the army act 1950 and regulation 151 of regulations for the army 1987 के volume 1, commission a JCO and warrant for warrant officers are granted by the president. यानी जो जेसीओ है और जो वारंट्स है वारंट ऑफिसर्स के, उनको प्रेसिडेंट कमीशन देता है। And as per rule 177 of the army rule 1954 JCOs can preside over a court of inquiry. हर कोई पूछता है कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कंडक्ट कर सकते हैं JCOs, लेकिन लिखा हुआ कहाँ है? तो यहाँ पे पैराग्राफ भी आ चुका है आर्मी रूल 1954 का रूल नंबर 177, इसमें लिखा हुआ है कि जेसीओ कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में प्रिजाइडिंग अफसर हो सकता है। और अथॉरिटी देखिए, under the provision of sub section three B of section 132 of code of criminal procedure 1973, junior commission officers यानी JCOs आर ऑफिसर। अब जेसीओ छाती ठोक के कह सकते हैं कि हम भी अधिकारी हैं, क्योंकि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 के sub section three B of section 132 में क्लियर लिखा हुआ है कि junior commission officers are officer. Under the provision of regulation 12 of FR यानी financial regulations part 1 volume 1, JCOs one of the authority amongst the all commission officers and civilian gazetted officers यानी CGO of the defence organisation serving under the control of the Ministry of Defence including Department of Defence Production and Department of Defence Supply and all gazetted officers and staff officers, no assistant account officer who are authorized to sign military receivable order. साथियों, जो एमआरओज होते हैं वो केवल अधिकारी ही साइन कर सकते हैं और ये फाइनेंशियल रेगुलेशन में लिखा हुआ है कि जेसीओ भी साइन कर सकता है। इसका मतलब JCOs भी अधिकारी है, ऑफिसर है। एक और अथॉरिटी देखिए, further under the provisions of para 149 of documentation procedure JCOs and OR 1992, JCOs have been empowered to attest oblique authenticate all types of entries. Document procedure में क्लियर लिखा हुआ है कि जेसीओ सभी प्रकार की जो एंट्रीज है उसको ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं, इनिशियल कर सकते हैं, साइन कर सकते हैं, उसको अटेस्ट कर सकते हैं। ये एंट्री जुड़ी होती है JCOs और जवानों की। ये document procedure JCO and OR 1992 ये रिवाइज हो चुका है, लेकिन नियम अभी भी एग्जिस्ट है। एक अथॉरिटी और देखिए, under the provision of section 5 of territorial army act 1948 JCOs are officers. जो टीए रूल है, टीए एक्ट है 1948, उसमें भी लिखा हुआ है कि जो जेसीओ है वो अधिकारी है।
अब इस लेटर के बाद पीओआर को भी समझ आ जाना चाहिए कि JCOs JCOs नहीं है, JCOs एक कमीशन्ड ऑफिसर है जो कि जूनियर है और जो डायरेक्ट एंट्री ऑफिसर होते हैं वो सीनियर है, दोनों ही अधिकारी है। In view of the above, it is clarified that JCOs being commissioned and gazetted officer themselves are competent authority and not required delegated power from other superior authority to attest or sign the documents. तो कुल मिलाकर इसका पूरा जिस्ट निकल के आ चुका है। ये सीनियर रिकॉर्ड ऑफिसर ने पीओआर को लेटर लिखा है कि JCOs खुद अधिकारी है, उनको किसी दूसरे के पावर डेलीगेशन की आवश्यकता नहीं है। वो अटेस्ट भी कर सकते हैं, वो साइन भी कर सकते हैं, वो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी भी कर सकते हैं और वो जवानों के डॉक्यूमेंटेशन भी कर सकते हैं। तो साथियों, आज के बाद कोई भी जेसीओ अपने आप को जवान या नॉन कमीशन ऑफिसर के बराबर ना समझे। JCOs is equivalent to officer. आज के बाद जेसीओ सभी अपने आप को अधिकारी ही कहें। आपके सामने ये अथॉरिटी अवेलेबल है और इसका जो पीडीएफ लिंक है मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और सभी JCOs इस लेटर की पीडीएफ को अपने पास रखें, क्योंकि इसके अंदर पैरा वाइज, सेक्शन वाइज हर एक वो आर्मी एक्ट और आर्मी रूल और डीएसआर का रेफरेंस दिया हुआ है, जिसमें यह लिखा हुआ है कि जेसीओ अधिकारी कैसे है। आप पर्टिकुलरली किसी एक्ट या रूल को जानना चाहते हैं, जैसे आर्मी एक्ट 1950, तो आप डाउनलोड कर सकते हो गूगल में जाकर, आपको आर्मी एक्ट 1950 मिल जाएगा, डीएसआर वॉल्यूम 1 2 मिल जाएगा, इसी के साथ आपको कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 मिल जाएगा। हर एक डॉक्यूमेंट ऑनलाइन गूगल में अवेलेबल है। आप ज़रूर जिस डॉक्यूमेंट को चाहते हो कि रेफर करना, उसको एक बार डाउनलोड करो और उसमें अपने आप को JCOs एज ऑफिसर्स पाओ। तो साथियों, कॉन्ग्रेचुलेसन टू ऑल JCOs, और यूं ही आप आगे बढ़ते रहिए। आज आपके जितने अधिकार हैं उनका एहसास आपको हो चुका है। अभी तक JCOs को लेकर यही संभावनाएं चल रही थी कि JCOs गजेटेड है या नहीं, तो इस लेटर के बाद आप सबको पता चल गया होगा कि आप एक गजेटेड ऑफिसर्स हैं और आप ऑफिसर हैं, आप कमीशनड ऑफिसर हैं। आपको कमीशन देता है नायब सूबेदार बनने के बाद प्रेसिडेंट। Jai Hind साथियों।